नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल किशोर मंच पर। आज मैं हूं आपके साथ सबीहा नकवी और लाइव इंटरैक्टिव सेशन में आज जिस विषय पर हम बातचीत करेंगे उस विषय से आपका परिचय करा दें। आज का विषय रहेगा सुगम्य विज्ञान शिक्षण। इस विषय पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारी आज की आमंत्रित विशेषज्ञ और हमारी एक्सपर्ट, उनका स्वागत करते हैं, उनका परिचय आपसे कराती चलूँ। जी हाँ, हमारे साथ मौजूद हैं Dr. Bharti जो कि हमारे साथ जुड़ी हैं विशेष आवश्यकता समूह शिक्षा विभाग से।
हेलो, नमस्कार।
मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे स्टूडियोज़ में और हमारे कार्यक्रम में।
Thank you.
और दर्शकों, आपसे अनुरोध है कि अगर आप भी आज के इस विषय से जुड़ना चाहते हैं, विषय से संबंधित अगर कोई प्रश्न आप हमसे पूछना चाहते हैं तो बिल्कुल पूछ सकते हैं। हमारे चैनल के माध्यम से आप अपने प्रश्न हमें पहुंचा सकते हैं और हमारे एक्सपर्ट, हमारी जानकार हमारे साथ जो स्टूडियो में मौजूद हैं, आपके सभी प्रश्नों का जवाब यहाँ ज़रूर देंगी। तो चलिए दिलचस्पी को बढ़ाते हैं और आज के कार्यक्रम को प्रारंभ करते हैं। एक बार फिर से मैम आपका बहुत बहुत स्वागत है। और जैसे कि मैम आज हम बात करेंगे, आज का विषय है सुगम्य विज्ञान शिक्षण। और आज बेसिकली जो विशेषकर हमारा जो विषय रहेगा वो इर्द गिर्द घूमेगा, जिस कंसर्न में, जिस संदर्भ में आज हम बात करेंगे, दिव्यांग विद्यार्थियों के विषय में आज हम बात करेंगे मैम कि किस तरह से सुगम्य बना सकते हैं विज्ञान एक्सपेरिमेंट्स को, साइंस प्रैक्टिकल्स को हमारे दिव्यांग बच्चे जो हैं, हमारे दिव्यांग विद्यार्थी जो हैं उनके लिए।
बिल्कुल। देखो अ, सभी विषय तो हमारा आज, आज का है विज्ञान, सुगम्य विज्ञान शिक्षण।
जी।
यानी कि विज्ञान शिक्षण को जो कक्षा कक्ष में होता है या प्रयोगशालाओं में होता है, उनको हम कैसे सुगम्य बना सकते हैं।
बना सकते हैं।
सुगम्यता किसके लिए आवश्यक है?
जी।
सुगम्यता उन बच्चों के लिए आवश्यक है जिनकी कुछ विशेष शैक्षिक आवश्यकताएं हैं।
हम्म।
अब ये विशेष शैक्षिक आवश्यकताएं बहुत सारी वजहों से हो सकती हैं।
बिल्कुल।
कुछ ऐसी वजह भी जिससे जैसे कोई शारीरिक अक्षमता है, विकलांगता है, उसकी वजह से भी हो सकती है, या मैंने पहली बार टेस्ट ट्यूब देखी है और मेरे को पता ही नहीं है इसको कैसे मुझे इस्तेमाल करना है, तो वो भी एक वजह होती है आपकी विशेष आवश्यकता की।
हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल।
तो उस बच्चे के लिए भी आपको विज्ञान शिक्षण को सुगम्य बनाना होगा।
हम्म हम्म।
और इसीलिए हमारी विज्ञान के जो टीचर्स हैं वो कई बार करते हैं ना, लेबोरेटरी में ले जाने से पहले या क्लासरूम में डेमोन्स्ट्रेट करते हैं कि अच्छा देखो ये बीकर है, ये टेस्ट ट्यूब है, ये ब्यूरेट है, या ये ड्रॉपर है, इसको ऐसे इस्तेमाल करना है, या ये माइक्रोस्कोप है, या ये पेंडुलम है।
हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म।
तो वो बच्चों को पहले बताते हैं।
हम्म।
बिल्कुल उसी तरह से अगर अक्षमता वाले बच्चे हैं हमारे जो देख नहीं सकते, जो सुन नहीं सकते या जो बोल नहीं सकते, उनको भी अगर शिक्षक थोड़ी संवेदनशीलता के साथ में थोड़ा उनको पहले पूर्व परिचय करा दें कि ये ये चीज़ें हैं जिनसे हम विज्ञान के शिक्षण को सुगम बना सकते हैं, तो जो विज्ञान शिक्षण है वो विकलांग बच्चों के लिए भी बहुत मुश्किल नहीं रहेगा।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। जी।
बिल्कुल अ, सही कहा मैम ने कि एक टीचर, एक अध्यापक की महत्वपूर्ण भूमिका होती है कि अगर वो बच्चों को पहले से परिचित करा दें दर्शकों, तो काफ़ी हद तक बच्चों को जाने में अ, प्रयोगशालाओं में जो जाते हैं वहाँ जहाँ के एक्सपेरिमेंट्स जो करते हैं वहाँ जाकर उनको सुगम्यता अ, महसूस हो सके, सरलता महसूस हो सके। और इसी से मैम अगला प्रश्न ये उठता है कि एज ए साइंस प्रैक्टिकल्स की जब हम बात करते हैं, विज्ञान अ, अगर हम अ, बात करते हैं विज्ञान प्रयोग की, तो मैम क्या इम्पोर्टेंस, क्या महत्वपूर्णता एज ए दिव्यांग बच्चों के लिए हमें देखने के लिए मिलती है?
देखो, साइंस लेबोरेटरीज में ज़्यादातर काम हमारा देखने का होता है, तो सबसे ज़्यादा परेशानी हमारे उन बच्चों को आती है जिनको चक्षु दोष हो या दृष्टि दोष हो या जो देखने में थोड़ी सी समस्या महसूस करते हैं।
बिल्कुल। हम्म। जो देख नहीं सकते। जी। जी।
अच्छा, इसी के साथ विज्ञान के कुछ और भी कॉन्सेप्ट्स हैं जो आपने और मैंने भी शायद पढ़े हैं, ठीक है, दसवीं तक तो विज्ञान हर एक कोई पढ़ता है।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
आप ये बताओ, क्या आपने कभी एटम को देखा है? नहीं देखा।
नहीं।
आपने कभी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन को नहीं देखा, लेकिन आपने भी पढ़ा, मैंने भी पढ़ा।
नहीं देख मैंने
आपने भी सोलर सिस्टम के बारे में पढ़ा, आपने भी पढ़ा कि सन बीच में है और उसके आसपास प्लैनेट्स रिवॉल्व करते हैं।
जी।
ये हम कैसे पढ़ते हैं? हम मॉडल्स देख करके पढ़ते हैं, हम एक्चुअल तो नहीं देखते हैं, ठीक है।
हम्म। हम्म।
जब हम भी बिना देखे इन चीज़ों को समझते हैं तो हमने कैसे समझा?
हम्म हम्म।
हमने मॉडल के थ्रू समझा, हमने ड्रामा के थ्रू समझा।
हम्म। हम्म।
तो बिल्कुल वैसे ही हम दृष्टिबाधित बालकों को भी इस पूरे शिक्षण में शामिल कर सकते हैं।
हम्म। जी।
अब इसी के साथ आगे बढ़ते हैं तो अगर मैं बात करूं बाकी के विज्ञान के कॉन्सेप्ट्स की भी, जैसे अगर आप बायो में कुछ पढ़ा रहे हैं, प्लांट्स के पार्ट्स पढ़ा रहे हैं, न्यूक्लियस पढ़ा रहे हैं, कुछ और चीज़ें पढ़ा रहे हैं, तो अब अगर ये माने कि जो देख नहीं सकते वो कैसे देखेंगे?
हम्म। जी।
माइक्रोस्कोप में मुझे सारी स्लाइड्स दिखानी है, ठीक है, तो हम क्या कर सकते हैं, किसी को बोल सकते हैं कि बेटा माइक्रोस्कोप में आपको जो दिखाई दे रहा है, जैसा दिखाई दे रहा है, आप वो बोल दो, ताकि वो सुन करके कम से कम समझ तो पाए, उसको ये तो नहीं लगे कि नहीं मुझे शामिल ही नहीं किया जा रहा है शिक्षण अधिगम एक्टिविटीज़ में।
जी जी। हम्म। हम्म, बोल दो। जी। हम्म। जी। जी जी।
टीचिंग लर्निंग एक्टिविटीज़ में हमें सिर्फ ये सोचना है कि हम जो भी पढ़ा रहे हैं, हम जो भी कर रहे हैं, उसमें इन बच्चों को हम कैसे शामिल कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर देख नहीं सकता तो वो सुन के शामिल होगा, अगर वो सुन नहीं सकता तो और भी आसान है, वो देख करके शामिल होगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
पर जो सुन नहीं सकता उसके साथ समस्या आती है, उसको भाषा में हमें थोड़ी सी सहायता करनी पड़ेगी कि बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं, टर्म्स हैं, हम उनको पहले बता दें या उनकी विजुअल डिस्क्रिप्शंस दे दें, क्योंकि वो सुन नहीं पाएगा, लेकिन जो देख नहीं पाएगा वो सुन तो पाएगा, तो उसको वर्बल डिस्क्रिप्शंस चाहिए होती हैं।
जी। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो इन बातों का हमें ध्यान रखना पड़ेगा। फिर जो देख नहीं सकते उसमें भी सारे बच्चे एक जैसे नहीं होते, कुछ लो विजन बच्चे होते हैं, जो लो विजन होते हैं वो देख पाते हैं लेकिन उनके लिए क्लियर नहीं देख पाते, तो हमें कलर कॉन्ट्रास्ट देखना पड़ता है।
हम्म। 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 क्लियर नहीं देख पाते। जी। हम्म।
एक इसी तरह की किसी टीचर्स के समूह से बातचीत हो रही थी, तो बातों बातों में किसी टीचर ने कहा, मैडम मैंने कुछ बनाई है टीचिंग लर्निंग मटेरियल, मुझे उनका आइडिया बहुत ही अच्छा लगा और मैं अपने दर्शकों को अभी आज लाइव में भी दिखाने वाली हूँ वो।
हम्म हम्म। जी। हम्म।
बहुत सिंपल सी उन्होंने लो विजन बच्चों के लिए कुछ टीचिंग एड्स बनाई हैं।
ओके, बिल्कुल मैम।
दिखाएँ उन्हें वो।
और हमारे जो विद्यार्थी हैं जो इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं या हमारे अन्य जो दर्शक हैं उनके लिए भी एक बहुत बहुत इंटरेस्टिंग आज का जो मैम हमें दिखाने वाली हैं वो एक्सपेरिमेंट रहेंगे। और जी जी।
जैसे ये देखिए, ये मैथ्स के कॉन्सेप्ट्स हैं, ठीक है।
हम्म हम्म।
अब मैथ्स का कॉन्सेप्ट आपको पढ़ाना है पैरेलल लाइंस एंड ट्रांसवर्सल, या आपको ट्रायंगल का शेप दिखाना है, तो आपको टेक्टाइल बनाना पड़ेगा क्योंकि ये बच्चा देख नहीं सकता।
हम्म ओके। हम्म।
इन्होंने कुछ नहीं किया, मैटी लिया है प्लास्टिक की और उस पर धागे से बना दिया है।
जी। हम्म। अच्छा।
सो, ये बहुत सिंपल सरल आइडिया है, आप इसको कर सकते हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो मैथ्स के लिए हो गया।
जी।
इसी तरह से हम दिखा सकते हैं,
हम्म।
ये देखिए एक ये भी है जो न्यूक्लियस का है।
हम्म हम्म। जी।
देखिए कलर्स का कितना सुंदर इन्होंने इस्तेमाल किया है।
इस्तेमाल किया है, जी।
और स्कूल्स में जब हम पढ़ते थे तब तो एक एक्टिविटी का पीरियड भी होता था जिसमें हम कुछ धागे से और कुछ काम करना हमें सिखाते थे।
हम्म। सिखाते थे।
तो वहीं से वो एक्टिविटीज़ पीयर ग्रुप भी बना सकता है अगर टीचर के पास टाइम नहीं है या टीचर को लगता है कि मुझे बहुत ज़्यादा लोड होगा।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह की बहुत सिंपल सिंपल सरल सामग्री जो आपके घर के आसपास उपलब्ध है आप उससे बना सकते हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब इन्होंने इसमें लेबलिंग भी ब्रेल में की हुई है, आप अगर ये दिखा पाएँ तो ये लेबलिंग भी इसकी ब्रेल में है, तो ये न्यूक्लियस का उन्होंने बताने की कोशिश की है।
जी, दिख रहा है। जी जी। हम्म हम्म।
फिर इसी तरह से ये देखिए, ये रेस्पिरेटरी सिस्टम का सिर्फ धागे से उन्होंने बेसिक स्ट्रक्चर उभारा है और कल, कलर कॉन्ट्रास्ट रखा है क्योंकि ये लो विजन बच्चों के लिए है।
हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म। जी। जी, ताकि वो उसको पहचान सके।
लो विजन है तो मतलब कलर कॉन्ट्रास्ट को देख करके वो समझ पाएगा कि ये डिफरेंट स्ट्रक्चर है और ये डिफरेंट स्ट्रक्चर है क्योंकि कलर डिफरेंट हो गया।
हम्म। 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 जी जी जी। बिल्कुल।
अब अगर कोई टोटली ब्लाइंड है और वो इसको हाथ लगाएगा तो उसको टेक्सचर सेम दिखेगा, तो उसके लिए शायद ये इतना महत्वपूर्ण, इतना उपयोगी ना रहे।
हम्म। जी। हम्म। ना हो। जी।
अब उसी तरह से एक है जो आप शायद सभी बच्चों के लिए हम इस्तेमाल कर पाएंगे।
जी।
ये फोटोसिंथेसिस को दिखाने की कोशिश की है, लेबलिंग भी है ब्रेल में और प्रिंट में भी है लेबल, और मटेरियल भी थोड़ा डिफरेंट यूज़ करने की कोशिश की है।
हम्म। जी।
देखिए कहीं पे बीड्स का भी इस्तेमाल है।
हम्म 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 हम्म।
तो अगर आप ब्लाइंड बच्चों के लिए इस्तेमाल करेंगे तो मटेरियल आपको डिफरेंट टेक्सचर्स का लेना पड़ेगा ताकि महसूस हो कि अभी एक चीज़ ख़त्म हुई है और दूसरी चीज़ शुरू हुई है।
रखना। जी। हम्म। शुरू हुई है।
और साथ ही एक चीज़ हमें ये भी देखना पड़ेगा कि जब भी हम इस तरह के बच्चों के लिए कोई टीएलएम बनाएं, टीचिंग लर्निंग मटेरियल बनाएं, तो पार्ट्स तो आपने समझा दिए, लेकिन वो पार्ट्स मिल करके एक बड़ा होल बनाते हैं, वो एक किसी बड़ी चीज़ का हिस्सा है, ये भी बताना ज़रूरी है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
और साथ में ये भी बताना ज़रूरी है कि हमने आपको समझाने के लिए इसका साइज़ बड़ा किया है, ये वास्तव में इतने बड़े साइज़ का नहीं होता है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। नहीं है। जी।
जैसे उदाहरण के लिए अगर मैं अपनी कक्षा में एलिफेंट के बारे में पढ़ा रही हूँ तो मैंने एलिफेंट का मिनिएचर साइज़ ले लिया और वहीं मुझे उसी क्लास में शायद चूहे के बारे में भी पढ़ाना है, चूहा भी मैंने उसी के बराबर ले लिया।
हम्म। हम्म हम्म। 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 जी।
और अब अगर मैं ये ना कहूँ कि चूहा बहुत छोटा होता है और एलिफेंट बहुत बड़ा होता है, तो जो दृष्टि वाले, दृष्टिहीन वाले या दृष्टि दोष वाले बच्चे, उनके दिमाग में कहीं ना कहीं एक अवधारणा आ जाएगी कि दोनों का साइज तो सेम ही होता है, जबकि वो कितना अंतर है ये आपको और मुझे पता है।
हम्म। हम्म। बहुत बड़ा होता है जी। बच्चे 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 जी। हम्म। सेम ही है जी। बिल्कुल।
लेकिन अगर मैं देख सकती हूँ तो मुझे वो अंतर बताने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म हम्म।
ये बहुत छोटी सी बात है जो हमारे चाहे विज्ञान शिक्षण हो, चाहे गणित शिक्षक हो, चाहे कोई भी शिक्षक हो, उसको ये बात ध्यान में रखनी ज़रूरी है कि जो भी आप पढ़ाओ उसको रियल लाइफ रियल साइज से जोड़ना ज़रूरी है।
हम्म। टी- जी। हम्म हम्म। बतानी चाहिए। जी।
ये विशेष सावधानी है जो हमें चक्षुहीनता वाले बच्चों के साथ काम करते हुए देखनी पड़ती है।
ज़रूरी है। हम्म। हम्म। जी।
और विज्ञान की कक्षाओं में तो अक्सर ये होता है, हम मान लेते हैं कि सारी चीज़ें आप देख के करोगे, सुन के करोगे, और जो होता भी है।
हम्म हम्म। जी।
मैं क्या कर रही हूँ विज्ञान की प्रयोगशाला में जाकर के, या तो मैं पेंडुलम की मैं ऑसिलेशंस काउंट कर रही हूँ, या मैं बायो में माइक्रोस्कोप के साथ काम कर रही हूँ, या मैं केमिस्ट्री में केमिकल्स को मिला करके देख रही हूँ कि उनमें कलर चेंज हुआ कि नहीं हुआ, अम, कुछ एफरवेसेंस हुई है कि नहीं हुई है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म हम्म।
इन सब की चीज़ चलते कहीं ना कहीं हमारे मन में ये बात आ जाती है कि क्योंकि सभी चीज़ें तो देखने और दृष्टि पर आधारित है, तो हाँ
हम्म। हम्म हम्म। तो इनका प्रयोग मैम अ, हमारे दिव्यांग बच्चे या जो नेत्रहीन बच्चे हैं वो कैसे कर सकते हैं?
बहुत आसानी से कर सकते हैं। जैसे अभी हमने कहा केमिकल्स के बारे में हमने बात की है ना, और हम अभी यही स्टूडियो में भी हम एक एक्टिविटी कर सकते हैं।
जी। हाँ जी। हम्म। और मैं एक्टिविटी मैम आपके साथ ज़रूर करना चाहूँगी, अ, क्योंकि कहा जाता है मैम कि कोई भी जो प्रॉब्लम है, कोई भी जो परेशानी है, आप इंटरनली तब फील करते हो जब खुद उस चीज़ को महसूस करते हो।
बिल्कुल हम करेंगे, बिल्कुल बिल्कुल।
तो आज जो भी जी।
कई बार ये भी होता है, हमें भी कहा जाता है कि मैडम आप बोलते हैं कि हाँ कर सकते हैं, लेकिन आप करके नहीं दिखाते।
हाँ, लेकिन जी जी बिल्कुल।
तो चलिए आज हम करके भी देखेंगे।
हम्म हम्म।
अम, सभी आपकी आंखों पर हम पट्टी बांधेंगे ताकि आप दृष्टिहीन बच्चा हमारी क्लास के लिए हो जाएं और मैं शिक्षिका की भूमिका में आऊँगी और देखते हैं फिर हम ये कैसे करते हैं।
जी। हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। जी।
अच्छा, इसमें करने के लिए जो विज्ञान शिक्षक जो हैं हमारे,
जी। हम्म हम्म।
उनको बहुत सारी चीज़ों का वो करना पड़ेगा, ध्यान देना पड़ेगा।
जी।
जैसे जब आप प्रयोगशाला में लेकर के जाएं किसी ब्लाइंड बच्चे को या लो विजन बच्चे को, सो पहली चीज़ क्या है कि आप बच्चों को फेमिलियराइज करा दें कि कौन सी चीज़ आपने प्रयोगशाला में कहाँ रखी है।
हम्म। जी।
अक्सर हमारे यहाँ क्या होता है कि हम प्रयोग तो कराते हैं और बच्चों को कहते हैं अच्छा फलां अलमारी से या फलां जगह से आप इतना केमिकल ये मेजर कर लो, उतना केमिकल वो मेजर कर लो, और ये प्रोसीजर हमने आपको दिया हुआ है, तो उस प्रोसीजर को फिर बच्चे वो फॉलो करते हैं। लेकिन अगर आपकी क्लास में कोई, कोई भी बच्चा विशेष आवश्यकता वाला है, जैसे चक्षु दोष वाला बच्चा है या कोई और बच्चा है, तो क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको एक्सपेरिमेंट्स में जो भी सामान चाहिए वो सामान आपको एक छोटी सी जगह पर, वर्क स्पेस जिसको हम कहते हैं, उसको आपको वहाँ पे अरेंज करना पड़ेगा। जैसे जितना केमिकल चाहिए उसका आप पहले से मेजर कर लीजिए क्वांटिटी, जो केमिकल चाहिए वो आप उसको रख लीजिए लेकर के। अब क्योंकि ये स्टूडियो है, साइंस लेबोरेटरी नहीं है, तो इसमें हम क्या करेंगे, हमें जो भी सामान यहाँ अवेलेबल हुआ हमने वो सामान लिया। जैसे वर्क स्पेस वैसे तो चौकोर या आयताकार होती है, हमें क्योंकि उतनी सुविधा नहीं थी तो हमने एक ट्रे की जगह, आप अगर दिखा दिखा पाएँ तो ये हमने एक प्लेट में एक्सपेरिमेंट का सारा सामान हमने रखा हुआ है यहाँ पर। और आप देखें सबीहा की आंखों पर पट्टी बंधी है, तो सबीहा को दिख नहीं रहा है।
जी मैं बिल्कुल तैयार हूँ मैम। हम्म।
अब मैं इंस्ट्रक्शन दूंगी और सिर्फ और सबीहा करने वाली हैं।
जी मैम।
तो सबीहा महसूस करिए कि आपके सामने एक प्लेट रखी है, देखिए जरा, हाथों को थोड़ा आगे बढ़ाइए, प्लेट को अपनी तरफ खींचिए थोड़ा और, देखिए आप कहाँ तक अपनी प्लेट को खींच सकती हैं।
जी। जी, ये मैं जी ये मेरे लिए परफेक्ट है मैम, क्योंकि जो मेरा टेबल है वो यहाँ पर एंड हो रहा है।
इससे ज़्यादा नहीं खींच पाएंगी, क्यों? हाँ, और फिर नहीं तो गिर जाएगा।
जी।
अच्छा, अब टेबल प्लेट के अंदर देखिए कितना सामान है और क्या है।
आ, ये आई थिंक मैम कोई बॉटल है, प्लास्टिक की, जहाँ तक मैं समझ पा रही हूँ।
ठीक है, ठीक है, रख दीजिए इसे। और क्या है?
आई थिंक मैम ये एक प्लास्टिक बैग है, जिपलॉक बैग है।
हाँ, जिपलॉक बैग है, जिसमें कुछ है क्या अंदर?
एक मिनट।
लग रहा है आपको, महसूस हो रहा है?
जी मुझे लग रहा है मैम इसमें कुछ पाउडर टाइप का मुझे कुछ फील हो रहा है।
हाँ। हाँ, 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 ठीक है, इसको भी रख दीजिए। और क्या है प्लेट में?
आई थिंक मैम ये एक ये एक क्लिप है।
हाँ, ये बिल्कुल साधारण सामान्य सी क्लिप है जो हम कपड़े सुखाते वक्त घर में इस्तेमाल करते हैं।
जी। जी।
और ये जो डिब्बी है वो डिब्बी भी आप ज़रूरी नहीं कि यही वाली डिब्बी लीजिए, प्लास्टिक की कोई भी आप एक खाली डिब्बी ले सकते हैं। ये हमारे विज्ञान टीचर्स के लिए है।
जी।
अच्छा, अब हमें करना क्या है?
जी।
मुझे जितना क्वांटिटी चाहिए था, मुझे इस इस एक्सपेरिमेंट में दो केमिकल्स चाहिए।
हम्म।
एक मुझे चाहिए बे, बेरियम हाइड्रोक्साइड और एक मुझे चाहिए अमोनियम क्लोराइड।
जी।
अमोनियम क्लोराइड मैंने जिप लॉक बैग में डाला हुआ है, जिसको आपको लगा कि ये पाउडर जैसा है।
अच्छा।
अब सभी यह कर, करना आपको ये है, जो जिप लॉक बैग है आप उसे खोलिए एक बार और इसे सूंघने की कोशिश करिए।
जी। हम्म हम्म।
देखिए कि क्या कोई गंध है, इसकी कोई स्मेल है।
नहीं मैम, अभी मुझे कुछ फील नहीं हो रहा है।
अच्छा, जिप लॉक बैग बंद कर दीजिए और रख दीजिए।
जी। जी।
हाँ, इसको आप अपने उल्टे हाथ की तरफ रखिए, थोड़ा सा उल्टे हाथ की तरफ, हाँ, शिफ्ट करके, बस ठीक है।
जी।
अब सीधे हाथ से आप अपनी प्लास्टिक की जो बॉटल आपने जहाँ रखी थी, देखिए उसे, हाँ, इसको थोड़ा सा ठोक लीजिए प्लेट पर ही, ताकि अगर इसका केमिकल कुछ ढक्कन में है तो वो नीचे आ जाएगा।
जी। हम्म।
टेप प्लेट पर प्लेट पर ठोक लीजिए थोड़ा सा, हाँ, बस, वेरी गुड।
जी।
अब इसका ढक्कन खोलिए, और इसको भी सूंघिए, क्या कोई गंध है इसमें?
नहीं मैम।
नहीं है। प्लास्टिक की गंध हो सकती है शायद बॉटल की।
हम्म हम्म जी।
ठीक है, अब इसका ढक्कन बंद करिए, इसको भी रख दीजिए।
जी। जी।
एंड सभी आपको जो क्लिप था, क्लॉथ क्लिप था, चिमटी थी, उसकी पोजीशन याद है कहाँ थी प्लेट में?
हम्म हम्म। वो मेरी बाईं तरफ थी मैम।
हाँ ठीक है।
जी।
अब लेफ्ट हैंड साइड पर ही आपके पॉलीथिन भी रखा हुआ है, है ना, जिपलॉक बैग।
जी। जी है।
जिपलॉक बैग को अपने आप लेफ्ट हैंड में उठाइए और खोलिए इसे।
जी।
हाँ, बस अब इसको खुली पोजीशन में आप ऐसे पकड़ लीजिए कि आप कंफर्टेबल हो, और दूसरे हाथ से आप प्लास्टिक की बॉटल को खोल भी पाएंगे। लेकिन अभी रखिए, प्लास्टिक की बॉटल नहीं खोलनी है अभी आपको।
ओके।
जिपलॉक बैग बंद करिए
हम्म हम्म।
और इसमें जो भी केमिकल है उसको एक कोने में इकट्ठा कीजिए। अब बंद नहीं हुआ है आपका जिपलॉक बैग, जिप को बंद कीजिए अच्छे से। हाँ, अब पूरा केमिकल एक कोने में इकट्ठा कीजिए नीचे की तरफ ही। हाँ ठीक है।
जी।
अब जिस कोने में केमिकल इकट्ठा हुआ है उसको वहीं से पकड़िए उस कोने से और इसको अपने ऊपर की तरफ मोड़ दीजिए। एक बार और मोड़िए। हाँ, अब इसको यहीं पे पकड़ के रखिए, प्लास्टिक की क्लिप उठाइए।
ओके।
हाँ, अब ये जो कपड़े वाली चिमटी है इसको अब आप इससे लगा दीजिए यहाँ पर। हाँ, ताकि ये कोना आपका सिक्योर हो जाए। थोड़ा और लगाइए ऊपर की तरफ।
Okay ma'am.
हाँ, वेरी गुड।
जी।
अब आपको करना क्या है, जिपलॉक बैग खोलना है और इसमें जो प्लास्टिक की बॉटल में बेरियम हाइड्रोक्साइड है हमारा केमिकल, जिसमें कोई गंध नहीं थी, ठीक है, वो पूरा का पूरा केमिकल आपको जिपलॉक बैग में डालना है।
हम्म हम्म। अच्छा। जी। हम्म।
देखिए, आराम से करिए, अपना पूरा टाइम लीजिए।
अभी मैं फील कर पा रही हूँ मैम
हाँ,
एज ए स्टूडेंट्स कि जो हमारे बच्चे हैं वो किस तरह फील करते हैं एक्सपेरिमेंट करते हुए।
हम्म, मुझे भी बिल्कुल टीचर जैसा लग रहा है।
<laughs> जी मैम, मैंने ओपन कर लिया है।
हाँ, अब आप प्लास्टिक की बॉटल देखिए कहाँ है। देखिए, एक तरफ से आप प्लास्टिक की बॉटल खोल पाएंगे क्या एक हाथ से?
जी। हम्म, मैं मैं
दोनों हाथ लगाइए, थोड़ा सा कोशिश कीजिए। मैं बिल्कुल आपकी मदद नहीं करने वाली हूँ।
<laughs> ये सब कुछ मुझ पे डिपेंड है यानी।
हाँ बिल्कुल ठीक है।
जी बिल्कुल मैम।
अब आपने ढक्कन खोल लिया उसका।
जी मैम।
अब उंगलियां बाहर निकालिए पॉलीथिन से। हाँ, और इसमें डालिए पूरा, ये पूरी बॉटल उड़ेल दीजिए, क्योंकि केमिकल हमने उतना ही लिया जितना हमें चाहिए।
जी मैम।
बस, अब बॉटल रख दीजिए वापस प्लेट में, ढक्कन बंद करके। गुड। जिपलॉक बैग का जिप बंद कीजिए।
और क्योंकि दोनों केमिकल आपने पहले सूंघे थे तो आपको उसमें से कोई स्मेल नहीं आई थी।
हम्म। जी।
अच्छा, आप महसूस कीजिए दोनों पाउडरी हैं क्या, है ना?
जी।
क्या ये आपको बहुत ठंडा या कुछ गर्म लग रहे हैं या रूम टेम्परेचर पर ही हैं?
अभी मैम मुझे रूम टेम्परेचर पे ही फील हो रहा है।
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक।
जी।
अब आप एक काम करिए, ये जो हमने क्लिप लगाई थी वो क्लिप निकाल दीजिए
ओके।
और दोनों केमिकल्स को मिलाने की कोशिश कीजिए अपनी उंगलियों से, प्लास्टिक के ऊपर से ही।
हम्म।
और जैसा भी आपको लगे वो आप बताइएगा, बताते रहिए।
मुझे थोड़ा अ, मैम ये ठंडा ठंडा लग रहा है।
करिए, मिलाइए और अच्छे से, और देखिए, बताइए फिर क्या लगता है।
जी।
दोनों हाथों से मिला लीजिए नीचे से। हम्म, कैसा लग रहा है? मिला पा रही हैं आप?
जी।
हम्म, कुछ बदलाव महसूस हुआ?
जी, ये थोड़ा ठंडा ठंडा मुझको लग रहा है।
हो गया है। और अभी भी क्या ये पाउडरी ही है?
आ,
अच्छे से मिलाइए। तो आप इसमें टेम्परेचर में बदलाव आप देख महसूस कर पा रही हैं, बहुत ठंडा ठंडा आपको लग रहा है।
जी। जी जी जी। जी जी, ये मुझे थोड़ा ठंडा ठंडा अ, लगना शुरू हो गया मैम।
हम्म, अच्छे से जितना मिलाएंगे आपको और उसका टेम्परेचर अभी और।
जी।
अच्छा, अब थोड़ा सा इसको आप जिप लॉक बैग को ऊपर से खोलिए और सूंघने की कोशिश कीजिए। देखिए क्या कोई स्मेल है क्या अभी इसकी?
जी मैम।
कैसी स्मेल आई आपको? आपका चेहरा बता रहा है कि आपको अच्छा नहीं लगा वो स्मेल। जिप लॉक बैग बंद कर दीजिए, ऊपर से जिप बंद कर दीजिए और अब आप अपने आंखों की पट्टी उतार सकती हैं।
जी। जी मैम। जी।
ये एक्सपेरिमेंट यूजुअली हमारी टीचर्स लेबोरेटरी में कराती हैं या डेमोन्स्ट्रेट कराती हैं, ठीक है।
जी।
इसमें हमने क्या किया, दो पाउडरी केमिकल्स को लेकर के हमने आपस में बंद किया, मिलाया हमने उन्हें, और उनको मिलाने पर होता क्या है, अमोनिया गैस जनरेट होती है और थोड़ा सा वाटर बनता है।
जी।
जी।
लेकिन क्योंकि सबीहा कर रही थी और हम, हमारी एज ए टीचर मुझे डर लगता है कि मैं लेबोरेटरी में लेकर के जाऊंगी और ग्लास के इक्विपमेंट्स हैं, टूट जाएगा, चोट लग जाएगी, तो मैंने क्या किया कि लेबोरेटरी के बाहर भी हम ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं और उन चीज़ों की सहायता से कर सकते हैं जो बहुत आसानी से, सरलता से हमारे चारों तरफ उपलब्ध हैं।
जी। हम्म।
तो हमने ये किया।
जी, और मैंने ये आज मैम पर्सनली खुद फील किया कि वाकई ये जो भी मैंने एक्सपेरिमेंट किया है, और अगर मैम आप मेरे साथ नहीं होते एज ए इंस्ट्रक्टर जो आप मुझे फील करा रहे थे, तो वाकई मेरे लिए बहुत टफ होता।
हम्म हम्म
लेकिन जिस तरह से आपने इंस्ट्रक्शंस दिए और जिस तरह से आपने मुझे गाइड किया, तो बेसिकली से ये बात सामने निकल कर आई कि अगर एक बच्चा है जो देख नहीं सकता, एक विद्यार्थी है, अगर एक जो हमारे टीचर हैं वो उसको इंस्ट्रक्शन दें, सही इंस्ट्रक्शन दें, तो वही बहुत आसानी से कर सकता है।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, यहाँ पे सभी आप बात कर रहे हो सही इंस्ट्रक्शंस दें।
जी। जी।
सही इंस्ट्रक्शंस का मतलब यहाँ पर यह है सिलसिलेवार और क्रमवार इंस्ट्रक्शंस दें कि जैसे मैंने कहा आपके लेफ्ट हैंड साइड पे आप ये रखो, राइट हैंड से ऐसे खोलो, तो वो थोड़ा सा टीचर को संवेदनशीलता से सोचना पड़ेगा कि मैं क्या बोलूं और बच्चा उसको कैसे फॉलो करेगा।
हाँ, बाय स्टेप बाय स्टेप, जी। बिल्कुल। जी। हम्म, बिल्कुल। जी, किस तरह फॉलो करें, जी।
सो, पहली चीज़ तो ये कि आपकी इंस्ट्रक्शन, आपके निर्देश सिलसिलेवार हों, क्रमवार हों।
हम्म। हम्म हम्म, बिल्कुल।
आप थोड़ी सी पेशेंस रखिए कि बच्चा पहले पहली इंस्ट्रक्शन फॉलो करे तभी आप दूसरी दीजिए।
हम्म। हम्म हम्म।
और दूसरा, एज ए विज्ञान शिक्षक, साइंस टीचर, मेरी आदत है क्योंकि मैंने जब एक्सपेरिमेंट किया लेबोरेटरी में जाकर के, तो मैंने अपने आप केमिकल्स नापे, डा, तोले, डाले और तब मैंने एक्सपेरिमेंट किया।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म हम्म। जी।
एज ए साइंस टीचर मैं सोचूं कि यहाँ मेरा मकसद क्या है।
हम्म।
यहाँ मेरा मकसद है बच्चे को ये बताना कि अगर आप बेरियम हाइड्रोक्साइड और अमोनियम क्लोराइड को मिलाओगे तो अमोनिया गैस बनेगी।
हम्म। हम्म हम्म। जी।
तो मुझे उससे परिचित कराना है, ना कि मुझे बच्चे का, बच्चे को ये देखना है कि वो अपने आप सामान ले सकता है कि नहीं ले सकता।
हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो फोकस करिए कि आपकी कोर स्किल क्या है जो आप देना चाहते हो, ठीक है।
हम्म। जी। हम्म।
इसीलिए हमने प्री मेजर्ड क्वांटिटी केमिकल्स की ले ली, तो उससे क्या हुआ, टाइम भी बचेगा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
हाँ, एज ए टीचर मुझे थोड़ी सी प्रिपरेशन ज़्यादा करनी पड़ेगी, लेकिन उसके लिए हमारी लैब्स में कई बार लैब असिस्टेंट होते हैं, और अगर नहीं भी हैं तो आप किसी भी सीनियर बच्चे को आप इन्वॉल्व कर सकते हैं, तो वो भी बहुत आसानी से आपको, जैसे अगर, लेकिन इसमें अभी सुगम्य, क्योंकि हम विज्ञान शिक्षण की बात कर रहे हैं, तो ऐसा ना हो कि आप चक्षुहीनता, चक्षु दोष वाले बच्चों को ही सारा सामान मेजर करके दे दो और बाकी लोगों को छोड़ दो।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म। जी। हम्म।
नहीं, ऐसा नहीं करना है।
जी। हम्म हम्म।
अगर ऐसा करोगे तो फिर आप समावेशन में अलगाव की स्थिति पैदा करोगे, एक्सक्लूजन हो जाएगा इंक्लूजन के अंदर।
हम्म। बिल्कुल।
तो हमें क्या करना है, जो काम हम उसके लिए कर रहे हैं कोशिश करें बिल्कुल वैसा ही काम हम बाकी बच्चों के लिए भी हम कर करके दें।
हम्म। हम्म। जी। जो सुन नहीं सकते बेसिकली।
जो देख सुन सकते हैं उनके लिए भी हमें वही करना है।
जी।
तब हम ये नहीं एक्सपेक्ट करेंगे कि इन दो तीन बच्चों को क्योंकि इनकी विशेष आवश्यकता है तो मैंने इनको तो सारा सामान नाप तोल करके दे दिया और बाकी लोग अपने आप जाकर के ले लो।
जी जी जी। हम्म हम्म। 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 उपलब्ध करा दिया, जी। हम्म।
नहीं, तो उससे बच्चों में वो समावेशन की भावना नहीं आता, and that is also against the spirit of inclusion also.
नहीं, बिल्कुल। नहीं आएगी। hmm. Ji.
So teacher के लिए थोड़ा सा ठीक है, प्रिपरेशन टाइम चाहिए क्योंकि हमारा वो सोचने का तरीका भी नहीं है अभी, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो ये हमें अपनी सोच में थोड़ा सा एज ए टीचर बदलाव करना पड़ेगा।
बदलाव लाना चाहिए जी।
अगर हम ये बदलाव लाते हैं अपनी शिक्षण अधिगम प्रक्रियाओं में, एक्टिविटी में, तो उससे ना केवल हमारे विकलांग बच्चे ही समावेशित होते हैं, पर ये तरीका, ये प्रणाली पढ़ाने की हर एक बच्चे की आवश्यकताओं तक पहुंचती है।
हम्म। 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 पहुँचती है जी।
हो सकता है मेरी हाइट छोटी है, जो कंटेनर है लैब में वो बहुत ऊपर रखा है तो मैं नहीं पहुंच पाऊँ वहाँ तक, और लेकिन अगर मुझे प्री मेजर्ड मिल जाए, पहले से ही मिल जाए नाप तोल करके दिया हुआ, तो मेरी वो आवश्यकता पूरी हो जाए
हम्म। हम्म हम्म जी। हम्म। हम्म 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 पूरी हो जाए।
में दिक्कत है।
हम्म
या मैं वैसे मुझे वैसी ही साइंस नहीं अच्छी लगती और फिर ऊपर से आप ऐसे ऐसे काम कराओ मुझसे तो शायद मेरा मन भी ना करे, पर अगर मुझे लगे अच्छा नहीं ये तो सब मिला ही हुआ है, सिर्फ मुझे मिलाना ही तो है, तो हो सकता है और ज़्यादा आसान हो जाएगा।
हम्म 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 तो मेरे लिए और ज़्यादा आसान हो। जी जी।
तो कहने का मतलब ये है कि जब आप समावेशी शिक्षण पद्धति का इस्तेमाल करते हो तो वो पद्धति कक्षा के हर विद्यार्थी के लिए लाभदायक है, ये लाभदायक होती है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। लाभकारी होती है बिल्कुल। जी जी। लाभ की बात यहाँ Dr. Bharti हम कर रहे हैं मैम, तो आपसे पूछना चाहूँगी मैम कि किस तरह से जो हमारे बच्चे हैं उनके लिए हम अपनी जो प्रयोगशालाएं हैं उनको सुगम्य बना सकते हैं, और अगर सेफ्टी पर्पस की बात करें तो क्या कुछ ऐसे महत्वपूर्ण कदम उठाए जाएं कि मैम वो भी बेझिझक वहाँ जाकर एक्सपेरिमेंट कर सकें।
हम्म। बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल है।
जी।
हमारी विज्ञान प्रयोगशालाओं में पहले तो हम ये समझें कि किन किन चीज़ों से नुकसान पहुंच सकता है।
हम्म, बच्चों को नुकसान पहुँच सक जी।
सबसे पहली चीज़ जो मुझे लगती है, दरवाजे।
हम्म।
दरवाजे कई बार हमारे आधे खुले आधे बंद होते हैं, ठीक है।
जी। हम्म।
अब अगर एक चक्षु दोष वाला बच्चा है, वो आधे बंद आधे खुले दरवाज़ों से उसको चोट लगने की बहुत संभावना है, तो या तो दरवाजे पूरे बंद रखिए या पूरे खोल करके।
हम्म। जी। हम्म। खुले रखें।
सिमिलरली खिड़कियां, अलमारियों के दरवाजे या तो पूरी तरह बंद हो या पूरी तरह खुले हों, क्योंकि वो छड़ी की सहायता से चलेगा।
हम्म। हम्म। खुले हों। जी।
स्मार्ट केन भी अगर उसके पास है तो स्मार्ट केन भी उसको ये तो बता पाएगी टेबल पर एक अलमारी है और उस दरवाज़ा खुला हुआ है, आप उससे टकरा सकते हो, नहीं, वो नहीं चाहिए हमें।
हम्म। बिल्कुल।
तो पहली चीज़ तो ये।
हम्म।
दूसरी चीज़, दूसरी नुकसान जिससे अक्सर होता है कि आप फर्श पे कुछ सामान रख देते हो तो उससे उलझ करके गिरने की संभावना होती है, ठीक है।
हम्म। गिरने की संभावना है। जी। हम्म।
प्लस फर्श पर अगर सामान बिखरा हुआ है तो वहाँ पर व्हील चेयर ले जाने आने में भी दिक्कत होगी, क्योंकि जो बच्चा व्हील चेयर इस्तेमाल कर रहा है उसको भी परेशानी होगी, या जो बच्चा बैसाखी की सहायता से चल रहा है उसके लिए भी परेशानी होगी, ठीक है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो आप कॉरिडोर्स को, फर्श को जितना हो सके उसको उतना साफ सुथरा रखिए।
हम्म। हम्म। जी।
प्लस अगर आप एक काम और भी कर पाएँ, बिजली की तारें कई बार फर्श पे बिखरी पड़ी होती हैं, ठीक है, उनको आप टेप कर दें, तो किसी के भी उलझ करके गिरने की संभावना नहीं होगी, ठीक है।
हम्म। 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 होने के चांसेस नहीं रहेगी। जी। हम्म।
अच्छा, फिर एक और खतरा होता है नुकीले कोनों से या नुकीली वस्तुओं से, ठीक है।
हम्म। जी।
तो आपकी वर्क स्पेस ऐसी हो जहाँ पे राउंडेड एजेस हों, और अगर नहीं भी हैं, क्योंकि फर्नीचर बनाने वाले अभी उस दृष्टि से नहीं सोचते हैं, तो हम क्या कर सकते हैं, क्ले, क्ले जो आती है, बच्चे जिससे क्ले से खेलते भी हैं, आप उससे कॉर्नर्स को राउंडेड कर दीजिए, वो कर सकते हैं आप।
हम्म। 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 जी। हम्म। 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 राउंडेड कर सकते हैं। जी।
यानी तो रबड़ की ग्लव्स आती हैं, आप वो लगा सकते हैं, टेबल ग्लव्स आती हैं, पर मुश्किल समाधान है, नहीं होगा हमारे पास, पर क्ले तो है अवेलेबल, आप उससे एजेस को राउंड कर सकते हैं।
हम्म। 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 जी।
फिर इसके अलावा एक चीज़ और है, हम कई बार चीज़ों को गर्म करते हैं तो आग, अब कैसे करेंगे उससे?
हम्म। हम्म। हम्म।
बंसन बर्नर पर भी अगर काम करना है आपको, चीज़ें गर्म करनी है, पानी उबालना है, लिक्विड उबालना है, या टेस्ट ट्यूब में कुछ काम करना है, हॉट वाटर से करना है, ग्लव्स इस्तेमाल कर लीजिए, ठीक है।
हम्म। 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 बिल्कुल।
और लेबोरेटरी में कांच का सामान बहुत होता है, तो सबसे ज़्यादा परेशानी एज ए साइंस टीचर तो मेरी यही है कि कांच का सामान है, गिर जाएगा तो क्या होगा।
हम्म। बिल्कुल।
सबसे पहले मुझे अपनी सोच में ये बदलाव लाना है, कांच का सामान तो है, ठीक है, लेकिन क्या ये बच्चा इसी कांच के कप में चाय नहीं पीता?
हम्म। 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 हम्म।
क्या ये बच्चा इसी कांच के कप में चाय पी करके, खाना खा करके अपनी प्लेट और सामान रखता है कि नहीं रखता है?
हम्म। रखता है, बिल्कुल।
वो रखता है।
हम्म।
वो अपने लिए चाय भी छानेगा और शायद केतली से आपके लिए चाय भी डाल दे, आपको भी कप पास कर दे।
हम्म। जी।
तो थोड़ा सा विश्वास करिए उनकी योग्यताओं पर, पहली चीज़।
हम्म। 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 जी।
दूसरी चीज़, जैसे मैंने आपको सारा सामान एक प्लेट में छोटी सी वर्क स्पेस में दिया, वैसी एक वर्क स्पेस उनके लिए डिफाइन कर दीजिए, ठीक है।
हम्म। हम्म। ओके। हम्म। हम्म।
और उस वर्क स्पेस पर भी नॉन स्लिप पैड्स आते हैं, जैसे रबड़ का आप मैट बिछा दो तो सामान गिरेगा नहीं।
हम्म। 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 जी।
फिर बाकी बच्चों को भी आपको समझाना पड़ेगा कि देखो, किसी के भी वर्क स्पेस से आपको बिना बताए कोई सामान नहीं उठाना है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि अगर मैं नहीं देख पा रही हूँ, मैं दो चीज़ों से काम कर रही हूँ और किसी ने अगर मेरे वर्क स्पेस से सामान उठा करके एक जगह से दूसरी जगह रख दिया, तो क्योंकि मैं देख नहीं पाऊंगी तो मेरे लिए वो बहुत बड़ी दिक्कत हो सकती है और शायद खतरा भी हो, ठीक है।
हम्म। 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 बिल्कुल। जी।
तो अगर आप उसके साथ बैठ के काम कर रहे हो जो देख नहीं सकता है, तो आपको थोड़ा सा सेंसिटिव उसके लिए भी होना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। खुद के लिए होना भी पड़ेगा। जी। आ, मैम, आ, बिल्कुल बहुत ही कम शब्दों में आपसे आज के कार्यक्रम का सिर्फ आखिरी प्रश्न पूछना चाहूँगी, क्योंकि ये हमारे लिए मोटिवेट, मोटिवेट भी करेगा हमारे विद्यार्थियों को।
हम्म
आ, मैम, आपने अभी यहाँ बात करी कि थोड़ा सा सेंसिटिव होने की ज़रूरत है और विश्वास दिखाने की ज़रूरत है, तो क्या कुछ ऐसी चीज़ें की जाएँ जिनसे उनका मनोबल बढ़े, विश्वास बढ़े, बहुत ही कम शब्दों पे मैम।
हम्म हम्म हाँ बिल्कुल, उनका मनोबल और विश्वास तो तभी बढ़ेगा ना जब आप, आप ये मान लोगे कि ये भी बाकी बच्चों के जैसे ही हैं और जो काम मैं बाकी बच्चों से करा रही हूँ एज ए टीचर या करा रहा हूँ, वो मैं इनको भी हम करा सकते हैं।
जी बिल्कुल। हम्म। इनसे भी करा सकता हूँ। जी।
इससे ज़्यादा और कुछ
हम्म।
कह सकते हैं कि विश्वास दिखाना बहुत ज़रूरी है।
नहीं किया सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल।
तो बिल्कुल दर्शकों, आप भी अपना विश्वास इसी तरह बनाए रखिए हमारे ऊपर, क्योंकि इसी तरह के कार्यक्रम लगातार हम आपके लिए लाते रहेंगे और आपकी दिलचस्पी को बढ़ाते रहेंगे। फिलहाल आज के इस कार्यक्रम को बस यहीं समाप्त करते हैं। जाने से पहले आपको बता दें कि सुगम्य विज्ञान शिक्षण आज इस विषय पर बातचीत रही, हमारे साथ मौजूद रही doctor Bharti. Thank you so much ma'am, बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट आपने कराए और मुझे बहुत मज़ा आया और आज का ये कार्यक्रम आशा करते हैं कि हमारे दर्शकों को भी बहुत पसंद आया होगा।
Thank you.
अपनी वैल्यूबल राय यानी अपना फीडबैक आप हमारे ईमेल आईडी के माध्यम से हम तक ज़रूर पहुंचाएं। कल एक नए विषय के साथ फिर से होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए अनुमति दीजिए, नमस्कार।
नमस्कार।